नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ प्रिया, आप देख रहे हैं टीटीन 24 न्यूज, आज की खबरों की सुर्वात कुछ बड़ी खबरों के साथ पुलाई बाड़ी, कुछ बोना, बढगाटा, सहिदरजनों, ग्रामों के गरामिनों ने आज समाज सेवी हाविल मुर्मु का मंत्रित कर अनियमित विद्यूत सीवा और विद्यूत मिस्त्री के लापरवा के संदर में अपना आपीती सुनाई ग्रामिनों ने समाज सेवी हाविल मुर्मु के समख शपनी सिकायती करते हुए कहा कि जारकंड सरकार के भरतपून यूशना, हर घर 200 यूनिट मुफ्त विद्यूत सेवा और सुईधा रहने के बावजूत भी विदे, विगत एक वर्स से उप्रोक्त सभी ग्रामों के ग्र ग्रामिन कहते है कि ऐसे दिशम परिस्तिती पर इस्ताने विद्यूत मिस्त्री द्वारा बराबर मनमानी और लापरवाही करने के कारण वूप्रोक्त ग्रामों पर बिजली सिवा उप्लद नहीं हो पा रहा इस संदर में ग्रामनों के नहीं नारे लगा कर के कहा कि विद्यूत विभाग हमारी मांगे पूरी करो सोना धाब और जामगडिया पंचाइट के सभी ग्रामों पर नियमित बिजली सेवा बहाल करो नियमित बहूल विद्यूत सेवा बहाल हे तू अतरिक्त विद्यूत मिस्त्री का बहाली करो इस अंदर पर समाज सेवी हाबिल मुर्भु ने स्थाने ग्रामनों का शिकायद और मांग का समर्थन करते हुए कहा कि विद्धियूट विभाग यथा शिक्र बहूल आदिवासी ग्राम पर विद्धियूट सेवा और अतरिक्त विद्धियूट में स्थिरी उपलग्द कराएं तो हम लोग का ये मांग है कि बिजली विभाग से मतलब यहां पांच-छेगों गाउं का लड़का सब यहां जमा होएं और यहां बासखंदरी सुनाडाप और भासखंदरी सुनाडाप धरवमपूर, कड़ा-कड़ा, राजपड़ा और बिराजपूर, सुलुंगा सभी एक साल से बिजली ठीक से नहीं दे रहा है, तो हम लोग यहीं चार है कि मतलब बिजली बिजली दिया जाए बढ़या से और बिजली विभाग से हम लोग निवधन करते हैं कि बढ़या से बिजली दे दिया जाए और हम लोग यहीं हम लोग मांग करते हैं कि हम लोग बहुत बीजली बढ़्या से होना चाहिए और मिश्करी बढ़ाना चाहिए और इसको करेवी कम है कि अकेले नहीं संभल कर पाएं तो मिस्टरी बोलता है कि हम लोग अकेले नहीं संभल कर पाएंगे तो इसलिए हम लोग बोलते हैं कि यहां हम लोग को सुनेडा पंचात के अंतरगत में राशपूर धरमपूर सुलूंगा और बासकंदरी सुगनी वसा राजपड़ा यही हम लोग सभी गाहों के लड़के सब ज आज मैं सिकरप्रापरखंड अंतरगत थोनड़ा पंचात और जमुगड़ा पंचात अंतरगत पांच से साथ गाह यहां पर हैं जो भैला पत्थार विराजपूर धरमपूर सुगनी बासा राजपड़ा जमोगड़िया कुसमुना और कुलाबारी तमाम इस सब गाह की ग् सब्सक्राम में एक साल से बिजली सेवा नियमित इनको ने मिल रहा है यहां के जो भी इस्तानिय विदुत कर्मी है उनका लापरवाही सेवा देने के कारान उनको 24 जानता विजली उपलोग ने मिल पार रहा है कि घरकट बने के बाद 24 साल बार हुआ और सरकार दवा करती है है कि हम आदिवासी गाहों को विकार से जोड़ने का काम करें लेकिन सरकार का दावा खुकला साबित हो रहा है आज तक आदिवासी गाहों तक 24 घंटा आज तक बिजली इनको सेवा ने मिल पार रहा है कपी दुख की बात है आप हमारे युवाहों को रोड पर आना पढ़ दुख की बात है आज के इस बैठाक सवर और इस अंदोलन के द्वारा दुमका विद्यूति वाग को हम अगरे करते हैं उनको एक ख़बर करना चाहते हैं यहां पर कम से कम लगातार इनको बिजली सेवा मिले और अतरिक मिस्त्री संख्या बढ़ाने के काम करें ताकि कुछ कुछ भी इजर में कुछ खराबी आती है तो जल्द से जल्द यहां के लोकल मिस्तिस को ठेक करें और आजिवासी गाहां को नियमीत बिजली सेवा का उपलत हो यह हमारी माग है